दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana में चुनाव है, विधानसभा का चुनाव, और चुनाव को लेकर इस समय तमाम गतिविधियां, तमाम सरगर्मियां जोरों पर हैं। राजनीति के अंदर नए नए गठबंधन बनना, गठबंधन टूटना, गठबंधन की तैयारी होना, ये चुनावी प्रक्रिया का बड़ा हिस्सा होता है। haryana में फिर विधानसभा चुनाव डिक्लेयर होने के बाद एक गठबंधन हुआ और वो गठबंधन हुआ जननायक जनता पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी का। haryana के अंदर एक और गठबंधन है, भारतीय जनता पार्टी और गोपाल कांडा की पार्टी का। अब चर्चा ये है कि बीजेपी गोपाल कांडा साहब से कह रही है कि अपनी पार्टी का वो बीजेपी में मर्ज कर दें हलोपा को। सबसे प्रमुख बात यह कि इन गठबंधनों की लड़ाई में, गठबंधनों की इस दौड़ में एक नाम जुड़ा था कि क्या haryana के अंदर INDIA गठबंधन, INDIA जो गठबंधन था जिसने चुनाव लड़ा था लोकसभा का, एनडीए के सामने, मोदी के सामने जो गठबंधन खड़ा हुआ था, क्या INDIA गठबंधन haryana में भी खड़ा होगा? क्या INDIA गठबंधन haryana में भी चुनाव लड़ेगा? दरअसल इसकी पहल यूं शुरू हुई कि सीईसी की बैठक में राहुल गांधी जो बैठे हुए थे और राहुल गांधी ने सीईसी की बैठक में एक जुमला कह दें, एक शिगुफा कह दें, एक बात छेड़ दी। राहुल गांधी ने कहा कि आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन हो तो कैसा रहे। बस ये राहुल गांधी की बात थी कि उसके बाद में शुरू हो गया गठबंधन पे बात चलना। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सदस्य संजय सिंह से लेकर के और आपके बड़े नेताओं ने उसका स्वागत कर दिया। दीपक बाबरिया के निवास पर बैठकों के दौर हुए। दीपक बाबरिया के निवास पर बैठकों में हिस्सा लेने के लिए राघव चड्ढा भी पहुंचे। लेकिन अब चर्चा ये है कि जो राहुल गांधी की परिकल्पना थी INDIA गठबंधन, यानी कि राहुल गांधी ने कहा तो आम आदमी पार्टी का था, लेकिन जो चर्चाएं चल रही थी वो ये थी कि haryana के अंदर एक ऐसा गठबंधन तैयार हो जाए जिसमें कि आम आदमी पार्टी भी हो congress के साथ, और आम आदमी पार्टी के साथ साथ समाजवादी पार्टी भी हो, एनसीपी भी हो, सीपीआईएम और सीपीआई यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी और लेनिनवादी दोनों भी शामिल हों। राहुल गांधी की परिकल्पना थी कि गठबंधन ऐसा बने जिसके अंदर आम आदमी पार्टी भी हो, समाजवादी पार्टी भी हो, एनसीपी यानी कि शरद पवार की पार्टी भी हो, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी भी हो और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी भी हो। इसका प्रारूप कुछ यूं बन रहा था कि पांच सीटों पर, चार या पांच सीटों पर चुनाव लड़े आम आदमी पार्टी। इसके साथ साथ बात चली कि एक सीट समाजवादी पार्टी को, एक एनसीपी को और एक एक सीट दोनों कम्युनिस्ट पार्टी को दी जाए, यानी कि आठ नौ सीटों पर बंटवारा करके INDIA गठबंधन बन जाए।
हालांकि ये बात नागवार गुजर रही थी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को। भूपेंद्र सिंह हुड्डा लगातार कहते रहे थे और कह भी रहे थे कि वो चुनाव खुद लड़ने में सक्षम हैं, लेकिन चौधरी वीरेंद्र सिंह यानी कि बांगर चौधरी ने कहा कि अगर गठबंधन होगा तो बहुत अच्छा होगा। वीरेंद्र सिंह ने यह भी कहा कि हमने इस गठबंधन का परिणाम लोकसभा चुनाव में देखा है, जो congress पांच लोकसभा सीटें जीती, इशारा उनका उस तरफ था। अब दोस्तों बात ये चल पड़ी है कि क्या हरियाणा में INDIA गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा जाएगा, क्या हरियाणा में INDIA गठबंधन होगा, और क्या congress और जो बाकी पार्टियां हैं, आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टियां और एनसीपी, इनके बीच क्या सीटों को लेकर के कोई तालमेल की बात अभी भी बन सकती है। ये मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आम आदमी पार्टी की जो डिमांड है वो कम से कम दस सीट की है, congress उनको देना चाह रही है तीन सीट। समाजवादी पार्टी की अगर मैं आपसे बात करूं तो समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट लिखी है और उसमें उन्होंने कहा है कि एक दो तीन सीटों पर चुनाव लड़ने की कोई बात नहीं है, समाजवादी पार्टी INDIA गठबंधन के सभी दलों को मजबूत करेगी। जो पार्टी INDIA गठबंधन का जो दल भाजपा को चुनाव हराने में सक्षम होगा उसकी वो मदद करेंगे। हालांकि अखिलेश यादव ने ये नहीं कहा कि वो इंडियन नेशनल लोकदल की भी मदद करेंगे क्या। खैर, अब बात दोस्तों ये आ जाती है कि क्या ये गठबंधन होगा। जो राहुल गांधी की परिकल्पना है कि हरियाणा में INDIA गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा जाए, क्या वो पूरी होती दिख रही है या वो सपना बन जाएगी? मैं आपको यहाँ जोड़ना जरूर चाहूँगा कि आखिर राहुल गांधी ने ये चाहा क्यों होगा, क्यों सोच रही होगी। एक तो इसके राजनीति के दूरगामी परिणाम कि देश के अंदर सभी को ये संदेश दे सके कि INDIA गठबंधन जिसकी अगुवा congress है, जिसकी सबसे बड़ी पार्टी congress है, वो अपने गठबंधन के सभी सहयोगियों को साथ लेकर चलने का मादा रखती है और या उसका भरोसा है, विश्वास है कि सभी को साथ लेकर चला जाए। ये बात दीगर है कि आम आदमी पार्टी के एक विधायक आज आम आदमी पार्टी छोड़ रहे थे और उनकी congress में शामिल होने की चर्चा है। बात हरियाणा की हो रही है, दिल्ली की बात कभी फिर करेंगे। अब हरियाणा के अंदर जो गठबंधन की बात, गठबंधन का पासा छोड़ा, पासा फेंका राहुल गांधी ने, उस पर पेच कहाँ अटक रहे हैं? उस पर पेच ये अटक रहे हैं कि जहां आम आदमी पार्टी चाहती है कि उनको विधानसभा की दस सीटें दी जाएं और congress कहती है कि तीन सीटें हम देने के लिए तैयार हैं। अगर उनके बीच में कहीं बात बनती है तीन और दस के बीच में, तो हो सकता है वो पाँच छः सात कहीं बात बने भी सही अगर, तो फिर उसके अंदर congress कहती है कि आम आदमी पार्टी केवल शहरी सीटों पर चुनाव लड़े और दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी कहती है क्योंकि उनकी सरकार दिल्ली में है, उनकी सरकार पंजाब में है, तो वो पंजाब और दिल्ली के साथ लगते, यानी कि दिल्ली के साथ लगता फरीदाबाद, दिल्ली के साथ लगता गुरुग्राम। अगर पंजाब की बात करते हैं तो फिर अंबाला और सिरसा जो पंजाब के साथ लगते हुए ज़िले हैं। अब सारी बात यहीं आ जाती है कि क्या congress आम आदमी पार्टी के लिए इतनी सीटें छोड़ेगी, पाँच छः सात सीटें छोड़ सकती है क्या? क्या आम आदमी पार्टी के लिए congress गुरुग्राम की विधानसभा सीट छोड़ सकती है? क्या आम आदमी पार्टी के लिए congress फरीदाबाद की सीट छोड़ सकती है? और या फिर जो आम आदमी पार्टी की डिमांड है उन सबको पूरा किया जा सकता है? अब बात ये चल पड़ी है कि आम आदमी पार्टी ये कह रही है, आपके नेता ये कह रहे हैं कि वो इस गठबंधन का कोई विचार इंतज़ार किए बिना रविवार को अपनी 50 कैंडिडेट्स की सूची जारी कर देंगे। आम आदमी पार्टी के लोग कह रहे हैं कि वो 50 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। अब अगर आम आदमी पार्टी 50 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी तो INDIA गठबंधन की तो बैंड पहले बज जाएगी, लेकिन ये जरूर होगा कि आखिर वो फ़ायदा किसका और नुकसान किसका। अब बात आ जाती है अखिलेश यादव की। अखिलेश यादव के बारे में, समाजवादी पार्टी के बारे में जो राजनीतिक लोग चर्चा कर रहे थे, वो चर्चा ये थी कि जुलाना विधानसभा सीट समाजवादी पार्टी मांग सकती है। अब अगर जुलाना विधानसभा सीट के लिए समाजवादी पार्टी समझौता करने के लिए तैयार होती, लेकिन इससे पहले ही अखिलेश यादव का जब सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट आ गया, बयान आ गया, उन्होंने कह दिया कि हमारे लिए भाजपा को हराना जरूरी है, जो उनका लब्बो लुआब है, और INDIA गठबंधन के सभी सहयोगी दलों की वो मदद करेंगे। अब आगे बात करें तो फिर एनसीपी, एनसीपी क्या इस चुनाव के अंदर समझौता करेगी? नेशनल नेशनलिस्ट congress पार्टी यानी कि शरद पवार की पार्टी जो है, उनके जो नेता हैं मराठा वीरेंद्र सिंह, क्या वीरेंद्र सिंह, मराठा वीरेंद्र सिंह के लिए एक विधानसभा सीट के लिए एनसीपी यहाँ पे समझौता करेगी? मैं आपको ध्यान दिलाता चलूँ कि लोकसभा चुनाव में भी haryana के अंदर INDIA गठबंधन का अलायंस पूरा नहीं था, यहाँ पर एनसीपी अलग से चुनाव लड़ी थी लोकसभा का। और अगर आगे बात करें सीपीआई और सीपीआईएम की, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, जिनके लिए एक एक सीट का ऑफर है, वो सीटें कौन सी हो सकती हैं? माकपा और भाकपा यानी कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी कौन सी विधानसभा सीटों पर haryana की 90 सीटों में ऐसी कौन सी सीटें हैं जहां पर चुनाव लड़ सकते हैं? और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये आ जाती है कि congress के अंदर इस समय प्रत्याशियों की भरमार है कैंडिडेट्स की। और मैंने आपको अपने वीडियो में बताया भी था एक में कि congress संभवतः इस वजह से चूक रही है अपनी लिस्ट जारी करने से कि कहीं कैंडिडेट्स की सूची जारी करने के बाद उनकी पार्टी में ज़्यादा भगदड़ ना मच जाए। congress की जो haryana की जो 90 विधानसभा सीटें हैं, वहाँ पर अगर आप देखें तो केवल किलोई विधानसभा सीट ऐसी है, हुड्डा साहब की सीट, जहाँ पर केवल एक आवेदन है। दूसरी विधानसभा सीट है उदय भान जी की सीट होडल, जहां पर केवल दो आवेदन हैं, और तीसरी विधानसभा सीट है पलवल की सीट, जहां पर केवल तीन आवेदन हैं, करण सिंह दलाल की सीट। बाकी तो सभी सीटों पर चार, पाँच, छः, आठ, दस, बीस, चालीस, पचास, साठ इतने तक कैंडिडेट्स हैं। और जहां इतने इतने कैंडिडेट होंगे, उस स्थिति में अगर वो सीट गठबंधन पार्टी की सहयोगी पार्टी को चली जाएगी तो फिर congress के नेता और कार्यकर्ताओं का क्या होगा। और इसी सबको देखते हुए ये कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या राहुल गांधी की जो परिकल्पना है INDIA गठबंधन, जिसने कि लोकसभा चुनाव तो ये केन प्रकरण साथ लड़ लिया, क्या haryana के अंदर भी उनका कोई समझौता चल सकता है, समझौता हो सकता है? आपको क्या लगता है कि क्या haryana में कोई गठबंधन की गुंजाइश है? आपको क्या लगता है कि क्या haryana के अंदर Aam Aadmi party, Congress, Samajwadi party, NCP, communist मिलकर साथ लड़ सकते हैं, और या फिर सबकी अपनी डफली और अपने अपने राग होंगे? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।